हेलो एवरीवन, मैं एडवोकेट कीर्ति भारद्वाज आज आपका आपके अपने YouTube channel Bhardwaj law academy में एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करती हूँ। आज मैं आपके सामने Haryana Ada की जो वैकेंसी जारी हुई है, जिसका फॉर्म एक मार्च से आपका भरा जाना है, उसके लिए हरियाणा जीके की जो हमने series स्टार्ट की थी, एक एक पॉइंट जो है हमें कवर अप करना है, कोई भी पॉइंट को हमें नहीं छोड़ना है और Haryana Ada में जाएँ और हरियाणा जीके की बात ना करें, उसकी जानकारी ना हो। इसमें आपको प्री में भी और इंटरव्यू में भी हरियाणा जीके जो है पूछा जा सकता है। तो विदाउट वेस्टिंग द टाइम हम जो है अपनी series की आज जो सिक्स क्लास है उसको डिस्कस करते हैं। इससे पहले की वीडियोस आपके अपने चैनल पर अवेलेबल है, आप वहां जाकर उसको देख सकते हैं। तो आज का जो हमारी series है उसमें जो डिस्ट्रिक्ट है, हम डिस्ट्रिक्ट स्टार्ट करने वाले हैं अंबाला। अगर आप अंबाला को देखो, उससे पहले अगर आपको ये हैंड रिटन नोट्स चाहिए तो आप हमारे telegram ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। एक सवाल मुझसे ये भी पूछा जा रहा है कि क्या हरियाणा में लोकल जीके आएगा? तो भैया हरियाणा में जा रहे हो, Haryana Ada 2018 के बाद अब 2023 में आपको देखने को मिल रहा है, तो कोई भी पॉइंट ऐसा मत छोड़ो कि फिर दोबारा मौका मिले ना मिले। तो let's start and discuss Haryana Ada local GK. Boundaries कहाँ कहाँ से जुड़ी हुई है? पंचकुला, यमुनानगर, कुरुक्षेत्र। कहाँ पर शिवालिक रेंजेस, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट मार्क कर लीजिएगा, ये क्वेश्चन आ सकता है कि शिवालिक रेंजेस जो हैं वो कहाँ पर स्थित हैं? हिमालय, सॉरी अंबाला में स्थित हैं। अब बात की जाए हरियाणा में सबसे ज़्यादा रेनफॉल कहाँ पर होती है? North east region in the Haryana जो है, ये एचएससी भी पूछ चुका है कई बारी, तो आप इसको इंपॉर्टेंट मार्क करके चलिएगा for your coming exam also. अब बात की जाए अंबाला डिस्ट्रिक्ट जो है बेसिकली बनाया गया कब था? अंबाला डिस्ट्रिक्ट जो है एक नवंबर 1966, जिस दिन हरियाणा दिवस होता है, जिस दिन हरियाणा डे होता है, उसी दिन इसको बना दिया गया था। ये उन सात डिस्ट्रिक्ट्स में से था जो जिस समय हरियाणा बना तो उस समय सेवन डिस्ट्रिक्ट्स वर देयर और उसमें से एक था अंबाला। अंबाला जो है, हरियाणा की बात करें, अंबाला की बात करें और अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति है उसकी बात ना करें, ये संभव नहीं है। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की शुरुआत कहाँ से हुई थी? अंबाला कैंट से हुई थी। हुई कब थी? 10 मई 1857 को, लेकिन इसकी जो डेट डिसाइडेड की गई थी, निर्धारित की गई थी, वो थी 31 मई अठारह सौ सत्तावन। अब बात की जाए अंबाला कैंट, अंबाला कैंट कब बना था? अंबाला कैंट आपका 1843 में बना था। अनिल विज हरियाणा के मंत्री महोदय, उनको कौन नहीं जानता, काफ़ी फेमस है, उनका विधानसभा क्षेत्र भी अंबाला कैंट ही है। अब बात की जाए 1860 में जो है हरियाणा में पोस्टल सर्विसेज की शुरुआत जो है अंबाला में की गई। अंबाला को रेलवे लाइन से कब जोड़ा गया? 1880 में जोड़ा गया। अब बात की जाए, देखिए राजनीति की बात वकालत में ना की जाए ये संभव नहीं है, तो हम इंडियन नेशनल कांग्रेस कब बनी थी उसके बारे में थोड़ा सा जो हमारे अंबाला से रिलेट करती हुई है उसको डिस्कस करते हैं। इंडियन नेशनल कांग्रेस जो है बेसिकली बनाई गई थी 28 दिसंबर 1885 को। इसका पूरा ना नाम जो है, इसका ओल्ड नेम क्या है? Indian National Union. Congress नाम जो है कांग्रेस को किसने दिया था? दादा भाई नारोजी ने दिया था। ये चीज़ याद रखिएगा, ये क्वेश्चन आ सकता है, इसको इंपॉर्टेंट मार्क कर लीजिएगा। स्टैटिक जीके पर भी प्लीज़ एक नज़र डालते हुए चलिएगा, क्योंकि स्टैटिक जीके से एक एक मार्क्स बहुत इंपॉर्टेंट है। और ये चीज़ का ध्यान रखिएगा, 18 के बाद 23 में वैकेंसीज आ रही हैं, तो कोई भी पॉइंट को हमें नहीं छोड़ना है। Each and every point we have to take up for the coming exam. अब बात करें तो कांग्रेस की बात कर रहे हैं तो कांग्रेस के सबसे पहले leader W C Banerjee. First अधिवेशन कांग्रेस का कहाँ पर हुआ था? गोकुल दास तेजपाल संस्कृत कॉलेज मुंबई में। और इसकी स्पेलिंग करेक्ट कर लीजिएगा, एच यू एम ई है, ए ओ हुम फाउंडर इसके थे। टोटल मेंबर्स जो हैं, टोटल मेंबर्स जिस समय कांग्रेस की बेसिकली स्थापना की गई वहां पर 72 थे। राय बहादुर लाला, ये जो हैं इनके बारे में एचएससी काफ़ी बार पूछ रहा है, तो अब कह दो Haryana Ada में क्यों करें भैया, थोड़ा सा वहां से भी पढ़ लो, पढ़ने में क्या दिक्कत है। तो Rai Bahadur Lala is a personality जिनको grand old man of Punjab के नाम से भी जाना जाता है। अब बात करें अंबाला का नाम अंबाला क्यों पड़ा? अंबाला का नाम अंबाला इसलिए पड़ा क्योंकि ये चौदहवीं शताब्दी में इसके ऊपर चार व्यूज़ हैं, फोर डिफरेंट व्यूज़ हम देखने को मिलते हैं। पहला व्यू क्या कहता है कि चौदहवीं शताब्दी यानी कि फोर्टीन सेंचुरी में अंबा राजपूत नाम के बंदे ने इनका इस शहर को बसाया था, इस डिस्ट्रिक्ट को बनाया था। दूसरा व्यू क्या आता है कि आमों की खेती जो है अंबाला में आम ज़्यादा पाए जाते हैं तो आम से ये अंबाला बना। तीसरा व्यू क्या है कि अंबालिका एक जो है किरदार था हमारे महाभारत में, जो कि एक इम्पॉर्टेंट ग्रंथ है जिसके बारे में हम सभी जानते हैं, तो उसमें एक अंबालिका चरित्र था, वो कैरेक्टर के ऊपर, अंबालिका कैरेक्टर के ऊपर अंबाला शहर का नाम पड़ा है। और चौथा व्यू क्या कहता है कि माँ अम्बा देवी के टेंपल यानी कि माँ अम्बा देवी का जो मंदिर है उसके कारण इस शहर का नाम अम्बाला पड़ा। अब बात की जाए तहसील की, तहसील अम्बाला, बरोडा, अम्बाला कैंट और नारायणगढ़। नारायणगढ़ को सिरमौर ऑफ हरियाणा भी कहा जाता है। Ambala is also known as a science city, वैज्ञानिकों का शहर या आप ये भी कह सकते हैं। एयरफोर्स स्टेशन जो है वो भी एक अम्बाला में स्थित है। तो आज की इस वीडियो को यहीं पर अंत करते हैं और अगर आपको हमारे जो है Haryana Ada के जीके बैच के साथ जुड़ना है, जिसमें आपका पूरा सिलेबस कवर अप कराया जाएगा, जिसके डेमो हैं चार और पाँच तारीख को, अगर आपको उसको साथ जुड़ना है तो आप हमें दिए गए नंबर पर कॉल या व्हाट्सअप करके क्वेरी ले सकते हैं। नंबर है eight three double seven zero three two eight seven three. Fees होगी टू थाउजेंड रुपीज़, जिसमें live plus recorded lecture, hand written notes, test series, सारा का सारा जीके। और अगर आप कंप्लीट कोर्स करना चाहते हैं तो उसकी फ़ीस होगी ग्यारह हज़ार रुपये, जो कि अगर आप आठ मार्च तक कर फीस पे कर देंगे तो आपकी को पे करने होंगे कुल नौ हज़ार रुपये। Thank you. जब तक कि नेक्स्ट वीडियो है, चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा। और अगर आपको नोट्स चाहिए तो आपको क्या करना है, आपको हमारे telegram ग्रुप को ज्वाइन करना है, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया जाएगा। Thank you, all the best. पढ़ते रहें, साथ बनाए रखें।